Character of this play, those are Stepan Stepana, Stepanovich Chubukov, और ये कौन है? एक लैंड ऑनर है। नतालिया स्टीपनोवा, ये डॉटर है 25 ईयर की, और किन की डॉटर है? चुबुकोव की, ध्यान रखना है। इवान वेसिलिविच लोमोव, ये कौन है? एक hearty but very suspicious land owner, थोड़े सस्पिशियस से हैं, और ये भी एक जमींदार हैं, जमींदार हैं ये लोग। अब यहाँ से चैप्टर शुरू होता है, जो प्लॉट देखो चैप्टर कहाँ शुरू हो रहा है, ये चुबुकोव का ड्राइंग रूम है, चुबुकोव के घर में, वहाँ का ये सीन है। लोमोव वहाँ एंटर करता है और उसने क्या पहना हुआ है, एक ड्रेस जैकेट, ड्रेस जैकेट आप कह सकते हो, एक फॉर्मल जैकेट पहनी हुई है और उसने वाइट ग्लव्स पहने हुए हैं चुबुकोव ने। और जैसे ही लोमोव एंटर करता है तो चुबुकोव उसको देखता है, तो उससे मिलने के लिए वो उठता है कि आइए। तो चुबुकोव क्या बोलते हैं? चुबुकोव कहते हैं, my dear fellow, my dear fellow, whom do I see, Ivan Vasilievich, I am extremely glad, and squeezes his hand. अब ये जो ब्रैकेट में यहाँ पर वर्ड दिए गए हैं, इनका मतलब है एक एक्शन हो रहा है, समझ रहे हो, एक एक्शन हुआ है ये, और जो लिखी हुई बात है वो वो बोल रहे हैं। तो यहाँ पर जब चुबुकोव उठते हैं उसको देख करके तो कहते हैं, मेरे डियर फेलो, मेरे प्यारे साथी, आज मैं किसको देख रहा हूँ? आश्चर्य से कहते हैं, आज मैं किसको देख रहा हूँ? इवान वेसिलिविच को। मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई तुम्हें देख करके, और उससे हाथ मिलाता है। Now this is a surprise, ये तो पूरी हैरानी की ही बात है माय डार्लिंग। डार्लिंग कहते हैं प्रिय को। हाउ आर यू, और वो उससे कहता है तुम कैसे हो। चुबुकोव पूछता है लोमोव से, आप कैसे हैं? तब लोमोव आंसर करते हैं कि थैंक यू, आपका धन्यवाद, and how may you be getting on, कि आप कैसे हैं, आपका सब कैसा चल रहा है, ये बात पूछते हैं लोमोव उनको आंसर करते हुए। तब चुबुकोव कहते हैं we just get along somehow my angel, means जैसे एक फॉर्मल बातचीत में हम लोग भी बोलते हैं कि हाँ बस चल रहा है ठीक ठाक, my angel, thanks to your prayers, और वो कहते हैं कि आपकी प्रार्थनाओं के लिए आपका धन्यवाद, मीन्स कि आप हमारे लिए दुआ करते हैं, आप ही की दुआओं से सब ठीक चल रहा है। And so on, sit down please do. और तब चुबुकोव आगे कहते हैं कि आइए बैठिए। Now you know you should not forget all about your neighbours my darling. और आगे चुबुकोव कहते हैं कि माय डार्लिंग, मैं चाहता हूँ कि तुम्हें अपने पड़ोसियों को नहीं भूलना चाहिए। मीन्स वो कहना चाहते हैं कि भाई मिलते जुलते रहा करो, हालचाल पूछते रहा करो, ये बात कहते हैं।
आगे वो कहते हैं my dear fellow why are you so formal in your getup. वो कहते हैं कि तुम अपने गेटअप में जो तुमने ड्रेस पहनी हुई है इतने ज़्यादा फॉर्मल क्यों हो? मीन्स तुमने बिल्कुल एक सूट पैंट कोट बिल्कुल वेल सेट मेंटेन होकर के आए हो। Why do you do this, तुमने ऐसा क्यों किया है? ई-, तुमने इवनिंग ड्रेस पहनी हुई है, ग्लव्स पहने हैं, and so on. So on means इसी तरह से आगे। Can you be going anywhere my treasure, क्या तुम कहीं जा रहे हो माई ट्रेजर। अब देखो यहाँ पर जो माई एंजल है ना, माई डार्लिंग, माई ट्रेजर और भी जो भी वर्ड बोले गए ना, ये सब माई फेलो, हाँ ये सारे वर्ड बोले गए हैं इवान वेसिलिविच लोमोव के लिए, उन्होंने यूज़ करे हैं। आप इनको ऐसे समझ सकते हो, this is a metaphorical expression. जैसे हम अपने बच्चों को कई बार प्यार से बुला लेते हैं, वो प्यार से बुला रहे हैं।
तो ऐसी
अब एक्चुअली ये इंग्लिश प्ले है, रशियन प्ले है, तो थोड़ा सा उनकी कल्चर, उनके संस्कृति, उनके वर्ड्स हैं। Somewhere we can feel odd with these words, हमें थोड़ा अजीब भी लग सकते हैं, but these words are general in their culture, उनकी संस्कृति में सामान्य ही हैं शब्द। अब लोमोव आगे कहते हैं no I have come only to see you, कि नहीं, वो कहते हैं ना कि कहीं तुम्हारी कोई प्लानिंग तो नहीं है, तो वो कहते हैं नहीं मैं तो केवल आपसे ही मिलने आया हूँ, ऑनर्ड स्टीफन स्टीपेना, स्टीपैनोविच। मीन्स वो कहते हैं कि मैं केवल आपसे ही मिलने आया हूँ। और देखो यहाँ पर आप ये देखिएगा कि कितना ज़्यादा एम्फेसिस कर रहा है एक सम्मान देने के लिए। तो उसने क्या बोला, ऑनर्ड, सम्माननीय, एक बहुत हैवी वर्ड है, ऑनर्ड स्टीपैन स्टीपैनोविच। तब चुबुकोव कहते हैं then why are you in evening dress. अब नया वर्ड क्या यूज किया, माई प्रीसियस, कि माई प्रीसियस मेरे बेशकीमती, मेरे प्यारे, है ना। और फेलो कहते हैं साथी को, तो वो कहते हैं कि माई प्रीशियस तब तुमने ये इवनिंग ड्रेस क्यों पहनी है, as if you are paying a new year's eve visit, जैसे कि तुम न्यू ईयर की विजिट पर हमारे घर आए हो, ऐसा लग रहा है तुमको देख करके। तब लोमोव कहते हैं well you see is it's like this. खैर अब यहाँ पर बोला यू सी आपसे मिलना, इट्स लाइक दिस मीन्स कि जब आपसे मुलाकात हो रही है तो यह न्यू ईयर से कम नहीं है मेरे लिए, मेरे लिए आपसे मिलना भी न्यू ईयर की तरह से ही है, उतनी बड़ी खुशी की बात है। और वो उसका हाथ अपने हाथों में ले लेता है। I have come to you, मैं आपके पास आया हूँ, honoured Stepan Stepanovich, to trouble you with a request. अब देखो वो क्या कहते हैं यहाँ पे, अब इसको ध्यान से सुनना। वो कहते हैं कि स्टीपैन स्टीपैनोविच, ऑनर्ड स्टीपैन स्टीपैनोविच, मैं तुम्हारे पास आया हूँ क्योंकि मैं तुम्हें ट्रबल देना चाहता हूँ और मैं तुमसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। मीन्स मैं तुमसे विनती करूँगा, then you if you will accept that my request, so maybe के it will be trouble for you, कि भाई तुम्हें कष्ट देना चाहूँगा, मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, वो ये बोलते हैं। आगे बात आती है, not once or twice have I already had the privilege of applying to you for help and you have always so to speak. अब वो कहते हैं कि देखो मैंने पहले भी एक या दो बार आपको ये प्रिविलेज, ये अथॉरिटी, ये सम्मान दिया है और आपने मेरा मान रखा, आपने मेरी मदद की, और दैट्स वाई, और इसी वजह से मेरी हिम्मत अब भी हो रही है कि मैं आपसे कहूँ अपनी प्रॉब्लम को, जो भी मेरी बात है मेरे दिल में। I must ask your pardon, और मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहूँगा इसके लिए पहले ही। I am getting excited, वो कहता है कि मैं एक्साइटेड हो रहा हूँ उस चीज़ के लिए जो मुझे आपसे कहना है। I shall drink some water, मुझे कुछ पानी पीना होगा उससे पहले। ऑनर्ड स्टीपैन स्टेपानोविच, और वो थोड़ा सा उसको बोलता है ऑनर्ड स्टीपैन स्टेपानोविच, तब वो पानी पीता है। ड्रिंक्स यहाँ पर ब्रैकेट में है, दैट मीन्स ये एक एक्शन होता है और वो पानी पीता है। यहाँ तक समझ में देखो नेक्स्ट, तो यहाँ पर है बेटे चुबुकोव असाइड, असाइड मतलब एक साइड होकर के, है ना, एक कॉर्नर में कहीं किसी दूसरी जगह पे होकर के जो चुबुकोव है। अब he is come to borrow money, अब वो बोल रहा है इस बात को कि ये ज़रूर पैसे मांगने आया होगा। अब देखो उसके सामने उसको क्या क्या बोल रहा है, my precious, my fellow, my darling, my love, है ना।
My darling
लेकिन यहाँ पर साइड में क्या बोल रहे हैं, ये ज़रूर पैसे मांगने आया होगा, है ना।
जरूर पैसे मांगने
I am not giving him any money, कि मैं इसको कोई पैसे नहीं देने जा रहा हूँ। अब ये बात ना वो मन में सोचता है, मतलब बोलता नहीं है, अपने मन में सोच रहा है कि ज़रूर पैसे मांगने आया होगा, मैं इसको पैसे नहीं दूंगा। और अलाउड मतलब अब वो तेज़ी से बोलता है, उससे बात करता है, बोलता है what is it my beauty, means वो क्या बात है माई ब्यूटी, आप मुझे बताइए।
my
देखो अंदर से और बाहर से लोग कैसे होते हैं लाला,
अंदर से कुछ और बाहर से कुछ और।
है ना। Generally peoples, adult, society, social creatures, generally they talked of love but they did not act so lovingly. कि लोग बातें तो करते हैं प्यार की, है ना, लेकिन हाँ वो एक्ट वैसा नहीं करते।
अंदर से प्यार नहीं होता।
They did not act so lovingly, वो उतना लविंगली एक्ट नहीं करते, वो दिखाते हैं, वो केवल शो ऑफ करते हैं, है ना। And I don't like such kind of person. देखिए आप आगे यहाँ पर वो कहते हैं, लोमोव आगे बोलते हैं, यू सी ऑनर्ड स्टेपानोविच, कि आपने, आपने देखा होगा, आई बेग पार्डन स्टीपैन ऑनोरविच, मतलब वो ना, अ, मतलब, अ, फ्लस्टर्ड हो रहा है, एक कंफ्यूज हो रहा है, है ना। उसे सब, उसके जो शब्द है ना वो आपस में तुतला रहे हैं। जैसे ऊपर उसने क्या बोला, स्टीपैनिच, अ, मतलब हकला सा गया आगे, फिर बोला आई बैग पार्डन स्टीपैन ऑनरिच, मतलब यहाँ हकला गया है ना।
आई I mean mean, अब फिर वो आगे कहता I am a fully excited, मतलब मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रहा हूँ। As you will please notice, और तुम इसको नोटिस कर भी रहे होंगे। इन शॉर्ट, मैं आपसे शॉर्ट में कहता हूँ कि you alone can help me, कि तुम अकेले ही हो जो मेरी मदद कर सकते हो। Though I don't deserve it, हालांकि मैं उस मदद के लिए डिज़र्व नहीं करता हूँ, लेकिन फिर भी वो तुम ही हो। And I will tell you, मैं आपको बोलूँगा, कहूँगा। Of course, and have not any right to count on your assistance, और मुझे कोई अधिकार भी नहीं है कि मैं हक से तुम्हारी मदद मांगूं और तुम मेरी मदद करो। मतलब ना बातें जो मेन पॉइंट है वो तो कह नहीं रहा, बस दुनिया भर की भूमिकाएं बना रहा है, और वो भी हकलाते हुए शब्द उसके मिसस्पेल्ट हो रहे हैं, डर रहा है, नर्वस हो रहा है, पानी पी रहा है, पसीना आ रहा है उसको। तब चुबुकोव, चुबुकोव कहते हैं, ओ don't go round and round it, तुम बात को इतना घुमाओ घुमाओ मत। Darling spit it out, means एक बार में ही इसको बाहर निकाल दो, मीन्स एक स्ट्रोक में ही बोल दो जो भी तुम्हें कहना है। वेल, अब लोमोव कहता है one moment, this very minute, the fact is I have come to, अब वो कहता है देखो ठीक है ओके एक मिनट, ऐसे सांस लेते हैं, बोलते हैं देखो actually the main thing is that कि जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जो मेन फैक्ट है वो ये है कि आई हैव कम टू, मैं यहाँ पर आया हूँ to ask the hand of your daughter, मैं आपकी बेटी का हाथ मांगने आपसे यहाँ आया हूँ, नत-, Natalia Stepanova in marriage, means Natalia से शादी करने के लिए।
सर ये लोमोव आता है।
लोमोव शादी करने आता है नतालिया से, चुबुकोव नतालिया का फादर था।